विंटर के सीज़न में गाजर का हलवा तो आपने बहुत खाया होगा, लेकिन आज ना हम बनाएँगे गाजर हलवा पराठा। ये ना बहुत ही डिलीशियस बनता है। जिनको मीठा ज़्यादा पसंद होता है ना, उनको ये पराठा बहुत पसंद आएगा। और अभी मार्केट में भी एकदम रेड वाली बहुत ही अच्छी गाजर मिल रही है। तो मैं यहाँ पे ना गाजर को पहले अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है। अब ना हमें गाजर के पहले छिलके निकाल लेने हैं। आप सोच रहे होगे कि हलवा बना के फिर पराठा बनाना है तो नहीं, बहुत ही इंस्टेंट ये पराठा बन जाता है, बिल्कुल भी मेहनत नहीं है और इसके लिए हमें हलवा बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए मैंने गाजर के ना छिलके निकाल लिए हैं। अब हमें गाजर को ग्रेट कर लेना है। अब मैं यहाँ पे पराठे का स्टफिंग बनाने के लिए एक कप ग्रेटेड गाजर का यूज़ करने वाली हूँ। तो हम एक कप जितना ही इसे ग्रेट करेंगे। आप सोचोगे कि मीठा पराठा कैसा लगेगा, वो भी हलवे वाला, लेकिन हम जैसे पूरन पोली खाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही ये गाजर हलवे का पराठा भी बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसे भी हम ना घी में ही सेकेंगे तो, तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा पराठे का। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि गाजर में ना नेचुरल वाटर होता है, तो गाजर को ग्रेट करने के बाद हमें पानी को ना निचोड़ के निकाल लेना है, उसके बाद ही इसका स्टफिंग रेडी करेंगे। अब देखिए गाजर को मैंने ग्रेट कर लिया है। गाजर को निचोड़ के मैंने पानी निकाल लिया था, लेकिन मैं वीडियो में दिखाना भूल गई हूँ। अब ना हम इसके अंदर पनीर ग्रेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा कप पनीर लिया है। एक कप गाजर के साथ हम यहाँ पे आधा कप पनीर लेंगे। अब गाजर हलवा पराठा है तो इसे मीठा तो बनाना ही पड़ेगा, तो इसके लिए हम इसके अंदर ना तीन से चार टेबलस्पून जैगरी पाउडर ऐड करेंगे। ये पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हो। थोड़ा सा ज़्यादा ही मीठा रखना, क्योंकि पराठे का ऊपर लेयर आएगा तो फिर थोड़ा सा ज़्यादा मीठा होगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा पराठा। लास्ट में मैंने यहाँ पे वन फोर टी स्पून इलायची पाउडर ऐड किया है। अच्छे से स्टफिंग को हमें मिक्स कर लेना है। और अब ना मैं यहाँ पे ऊपर से थोड़ा सा पनीर इस तरह से तोड़ के डाल रही हूँ, ताकि इसमें एकदम मावा जैसा टेक्सचर आएगा। और ये देखिए हमारा गाजर हलवे का स्टफिंग बन के रेडी हो गया है। अब पराठे के लिए हम डो रेडी कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कप गेहूँ का आटा लिया है। इसके अंदर हम बिल्कुल हल्का सा ही नमक ऐड करेंगे, नमक ज़्यादा ऐड नहीं करना है। अब इसके अंदर एक टीस्पून ऑयल डालेंगे और डो को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हमें बिल्कुल रोटी जैसा, जैसे हम पराठे में डो रखते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही रोटी जैसा डो रेडी कर लेना है। अगर आप स्वीट्स लवर हो ना तो ये पराठा एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना, बहुत ही पसंद आएगा आपको, बहुत ही डिलीशियस बनता है। और ये देखिए हमारा डो भी रेडी हो गया है। इसे ना ढककर थोड़ी देर के लिए रख देंगे सेट होने के लिए। अब डो हमारा सेट हो गया है तो बिल्कुल छोटी साइज़ का हम बॉल बनाएंगे और इस तरह हाथों से दबा के इसकी छोटी सी पूरी बना लेंगे। अब इसके अंदर हम दो टेबलस्पून जितना स्टफिंग भरेंगे, जितना आ सके उतना ही आपको स्टफिंग इसमें भरना है। बिल्कुल जैसे हम आलू का पराठा बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हमें ये पराठा बनाना है। अब स्टफिंग को अंदर की साइड हम प्रेस करेंगे और इस तरह से राउंड घुमा के हमें इसका बॉल बना लेना है। बहुत ही इजीली बॉल बन जाएगा और इस तरह से बनाने से ना स्टफिंग इवनली पूरे पराठे में स्प्रेड हो जाएगा।
अब इसे हल्का सा दबा के ऊपर से सूखा आटा छिड़केंगे और पहले ना हाथों से थोड़ा सा प्रेस करके पराठे को थोड़ा सा रोल कर लेंगे। इसके बाद बेलन की मदद से हमें पराठे को अच्छे से बेल लेना है। पराठे को एकदम पतला ही करना है, ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे। गाजर में से हमने पानी निकाल लिया था ना तो इजीली पराठा हम बेल पाएँगे। तो इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। अब देखिए पराठे को मैंने बेल लिया है और एक साइड तवा भी गरम कर लिया है। तो गरम तवे के ऊपर पराठे को डाल देंगे। एक साइड से पराठे को अच्छे से सेक लेंगे, इसके बाद इसे पलटा के दूसरी साइड से भी अच्छे से हमें सेक लेना है। अब ऊपर से एक टीस्पून जितना घी लगा के पराठे को हमें अच्छे से घी में सेक लेना है। स्पैचुला से इस तरह से दबाएँगे ताकि पराठे के ऊपर अच्छे से दाग पड़ जाएँगे। दोनों साइड से पराठे को अच्छे से हमें क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। अब ये पराठे को बनाते टाइम इतनी अच्छी स्मेल आ रही है ना अंदर से गाजर के हलवे जैसी, और खाने में भी इतना डिलीशियस बनता है ये पराठा। एक बार इसे बना के ट्राई ज़रूर करना। और ये देखिए हमारा गाजर हलवा पराठा बन के रेडी है। देख के मुँह में पानी आ गया होगा। अगर आपने ट्राई नहीं किया है तो अभी बना के इसे ट्राई ज़रूर करें। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट में यमी ज़रूर लिख देना। तो दोस्तों, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। और ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए मुझे फॉलो ज़रूर कर लेना और यूट्यूब पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you for watching.